नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
आज सूर्य ग्रहण Ranchi और हजारीबाग में देखा जा सकेगा। आज सूर्य ग्रहण लग रहा है। इस खगोलीय घटना को देश भर में देखा जा सकता है। बता दें Jharkhand में भी इसे देखा जा सकता है। Jharkhand के Ranchi और हजारीबाग में इस ऐतिहासिक खगोलीय घटना को देखा जा सकता है। मौसम केंद्र Ranchi ने दोनों शहरों में सूर्य ग्रहण देखे जाने का समय जारी किया है। जारी सूचना के मुताबिक Ranchi में चार बजकर अड़तालीस मिनट से पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक, वहीं हजारीबाग में चार बजकर छियालीस मिनट से पाँच बजकर चौदह मिनट तक देखा जा सकेगा। मौसम विज्ञान केंद्र ने लोगों से सूर्य ग्रहण को नग्न आंखें से नहीं देखने का आग्रह किया है। इससे आंख की रोशनी तक जा सकती है। बता दें, खगोल शास्त्र के अनुसार जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी लगभग एक सीधे में आ जाते हैं तो इस खगोलीय घटना को सूर्य ग्रहण कहते हैं। सूर्य ग्रहण अमावस्या तिथि पर लगता है। 25 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण इस साल का आखिरी सूर्य ग्रहण और तीसरा ग्रहण होगा। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को लगा था। Ranchi में 26 मिनट और हजारीबाग में 27 मिनट तक सूर्य ग्रहण रहेगा। दिवाली पर बस में जलाया दिया, लगी आग, ड्राइवर कंडक्टर की मौत। दिवाली की रात Ranchi के खादगढ़ा बस स्टैंड से अप्रिय घटना की खबर है। यहाँ बीती रात मूनलाइट नामक बस में आग लग गई। आग लगने की वजह से बस में सो रहे दो लोगों की जलकर मौत हो गई है। दोनों मृतकों की पहचान मदन महतो और इब्राहिम के रूप में हुई है। इन दोनों को बस का ड्राइवर और खलासी बताया जा रहा है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि यह देर रात घटी है। फिलहाल खादगढ़ा टीओपी मामले की जांच कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार बस Ranchi से सिमडेगा मार्ग पर चलती थी। पुलिस के मुताबिक दीपावली की रात दिया जलाकर बस में रखने की वजह से आग लगी है। सरायकेला खरसावां के राजनगर में पाँच दिन तक सोहराई पर्व। सरायकेला खरसावां जिला के राजनगर प्रखंड में पाँच दिनों तक मनाए जाने वाला सोहराई पर्व कुछ जगहों पर गोट मांडा के साथ शुरू हो गया है। मंगलवार को सूर्य ग्रहण की वजह से प्रखंड के कुछ इलाकों में बुधवार को गोट मांडा की जाएगी। वहीं रोड़ा एवं भूरसा गांव में पूर्णिमा के दिन गोट मांडा हुई। सोहराई संथाल आदिवासियों का एक महत्वपूर्ण पर्व है। सोहराई पर्व के अवसर पर लोग अपने पालतू पशुओं को नदी, नाला या तालाबों में अच्छे से नहलाते हैं। पशुओं को नहलाने के बाद ग्रामीण गांव के एक छोर में नायके पुजारी द्वारा पूजा अर्चना की जाती है। उसके बाद मुर्गा की बलि दी जाती है।
दिवाली की रात पलामू एसपी ने फुटपाथ के लोगों के बीच बांटी मिठाइयाँ। मेदिनीनगर का रेलवे स्टेशन रोड समय रात के करीब 10 बजे कुछ दुकानें खुली हुई, ज़्यादातर बंद थी। इक्के दुक्के वाहन का आना जाना तभी धड़ाधड़ कई पुलिस की गाड़ियां आती है और कुछ हथियारबंद जवान तेजी से गाड़ी से निकलकर इधर उधर पोजीशन लेते हैं। बता दें, सड़क किनारे करीब 50 की संख्या में बेघर लोग सकते में आ जाते हैं। उन्हें समझ में नहीं आता आज वे यहां से भी हटने वाले हैं। तभी एक गाड़ी से बाहर निकलते हैं पलामू एसपी चंदन कुमार सिन्हा और उनकी पत्नी समाज कल्याण विभाग की सहायक निदेशक कंचन सिन्हा। बता दें, इसी बीच हथियारबंद पुलिस के जवानों के हाथ में दिखता है मिठाई का डिब्बा, फिर दिखता है मानवीय संवेदना से भरा वो दृश्य जिसे देखकर हर कोई पलामू पुलिस की तारीफ करता है। एसपी के निर्देश पर जवान सड़क किनारे बैठे सभी लोगों को मिठाई देता है और साथ में शुभकामनाएं भी देते हैं। Jharkhand में बारह बजकर पैंतीस मिनट पर व्हाट्सएप सेवाएं ठप। देश भर में मंगलवार दोपहर साढ़े बारह बजे व्हाट्सएप की सेवाएं पूरी तरह से ठप हो गई। इस कारण लोग एक दूसरे को मैसेज नहीं भेज पा रहे हैं। लोग काफ़ी परेशान नजर आ रहे हैं। कई कार्यालयों में कामकाज ठप हो गया है। जानकारी के अनुसार दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पर जैसे ही सेवाएं ठप हुई, लोग कुछ नहीं समझ पाए। थोड़ी देर बाद लोगों ने एक दूसरे से पूछताछ शुरू कर दी। कुछ लोगों ने मोबाइल चेक करना शुरू कर दिया। जब लोगों को पता चला कि इंटरनेट काम कर रहा है लेकिन व्हाट्सएप काम नहीं कर रहा, तो उन्हें समझ में आया कि ऊपर से ही कोई गड़बड़ी है। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा मार्च 2023 में सरकारी तथा Jharkhand एकेडमिक काउंसिल से मान्यता प्राप्त स्कूलों में मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा अगले वर्ष मार्च माह में होगी। उसके तुरंत बाद आठवीं, नौवीं एवं ग्यारहवीं की परीक्षा ली जाएगी। सैद्धांतिक परीक्षा के पहले प्रायोगिक परीक्षा ली जाएगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने परीक्षा के पैटर्न पर निर्णय लेने के बाद समय पर परीक्षा आयोजित करने को लेकर जैक को निर्देश जारी कर दिए हैं। राज्य सरकार ने आठवीं से बारहवीं तक की परीक्षा दो टर्म की बजाय अब एक टर्म में ही लेने का निर्णय लिया है। मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा ओएमआर सीट एवं उत्तर पुस्तिका दोनों के माध्यम से होगी। जैक बोर्ड जारी करेगा मॉडल प्रश्न पत्र। इस बार सभी परीक्षाओं के लिए जेसीईआरटी द्वारा एक ही मॉडल प्रश्न पत्र जारी किया जाएगा। बता दें, मॉडल प्रश्न पत्र तैयार करने के लिए जेसीईआरटी को जैक से समन्वय स्थापित करने को कहा गया है। बच्चों को परीक्षाओं की तैयारी में आसानी हो, इसके लिए पहली बार क्वेश्चन बैंक भी जेसीईआरटी द्वारा तैयार किया जाएगा। विभाग के सचिव के रवि कुमार ने क्वेश्चन बैंक तैयार करने के लिए भी निर्देश जेसीईआरटी को दिया है। कहा जा रहा है कि क्वेश्चन बैंक उपलब्ध होने से बच्चे सभी चैप्टर एवं टॉपिक को कवर कर सकेंगे। चूँकि आठवीं, नौवीं एवं ग्यारहवीं में शत प्रतिशत प्रश्न तथा मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट में आधे प्रश्न बहुविकल्पी प्रकार के पूछे जाएंगे। इससे क्वेश्चन बैंक से तैयारी करने में बच्चों को काफ़ी मदद मिलेगी।
नवंबर में जिलों में कांग्रेस के नए अध्यक्ष मिलने शुरू हो जाएंगे। कांग्रेस ने जिलों में संगठनात्मक बदलाव की तैयारी पूरी कर ली है। केंद्र में राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के साथ ही कांग्रेस में संगठनात्मक बदलाव की तैयारी तेज हो गई है। मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। Jharkhand के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर नई दिल्ली गए हुए हैं और वहां प्रदेश कांग्रेस प्रभारी भी मौजूद हैं। दोनों वरीय नेता नए नेतृत्व से जिलों में संगठनात्मक बदलाव की तैयारियों पर मुहर लगाकर आगे की कार्रवाई करेंगे। माना जा रहा है कि एक महीने में जिलों में कांग्रेस के नए अध्यक्ष मिलने शुरू हो जाएंगे। ज्ञात हो कि जिलों में कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए चयनित उम्मीदवारों का साक्षात्कार लिया जा चुका है और तमाम नामों पर संगठन ने अपना मंतव्य तैयार कर लिया है। आग से जली छात्रा की मौत पर स्वजनों से मिलने पहुंचे मंत्री बन्ना गुप्ता। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मंगलवार को भुइयाडीह स्थित छाया नगर गए थे, जहां उन्होंने साकची स्थित शारदा मणि स्कूल की छात्रा रितु मुखी के स्वजनों से मुलाकात की। मंत्री ने मृत छात्रा की माता को तत्काल बीस हजार रुपये नकद दिए और पचास हजार रुपये देने का आश्वासन दिया। यहाँ बता दें कि साकची स्थित शारदा मणि गर्ल्स हाई स्कूल में नौवीं की छात्रा रितु मुखी ने चौदह अक्टूबर को अपने शरीर पर केरोसिन छिड़क कर आग लगा लिया था। उसने यह कदम अपनी शिक्षिका से अपमानित होने के बाद ऐसा कदम उठाया। एक दिन पहले परीक्षा में नकल करते पकड़े जाने पर शिक्षिका ने कक्षा में ही उसके कपड़े उतरवा दिए थे। देवघर के प्रेमी युगल ने ट्रेन से कटकर दी जान। बाबा बैद्यनाथ की नगरी देवघर में मोहनपुर थाना क्षेत्र के मोहनपुर रेलवे स्टेशन के पास मंगलवार की सुबह एक प्रेमी युगल का ट्रेन से कटा हुआ शव बरामद किया गया। दोनों मोहनपुर थाना क्षेत्र के रुपयाडीह गांव के रहने वाले थे। बता दें, प्रेमी बीस वर्षीय दीपक कुमार बीए पार्ट वन में पढ़ता था, वहीं उसकी प्रेमिका नाबालिग थी और इंटर में पढ़ रही थी। दोनों एक गांव के रहने वाले थे। बताया जाता है कि दोनों के बीच पिछले चार वर्ष से प्रेम प्रसंग चल रहा था। दोनों शादी करना चाहते थे, लेकिन घर वाले इस शादी के लिए तैयार नहीं थे। जानकारी के अनुसार युवक संपन्न परिवार से था, जबकि लड़की के घर वालों की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। Jharkhand दौरे पर नीति आयोग की टीम। नीति आयोग की टीम दो दिवसीय Jharkhand दौरे पर आ रही है। जानकारी के मुताबिक दिल्ली से नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी के नेतृत्व में पाँच सदस्यीय टीम मंगलवार शाम Ranchi पहुंचेगी। Jharkhand दौरे के क्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ बुधवार को बैठक भी होगी, जिसमें केंद्र और राज्य सरकार के बीच समन्वय और योजनाओं को लेकर मंथन होगा। नीति आयोग की बैठक में Jharkhand के मुख्य सचिव, विकास आयुक्त सहित कई आला अधिकारियों के रहने की संभावना है। इसके अलावा नीति आयोग की टीम जमशेदपुर का भी दौरा करेगी, जहां एक्स एल आर आई में आयोजित कार्यक्रम में भाग लेने का कार्यक्रम है। नीति आयोग की टीम में नीरज सिन्हा, राकेश रंजन शामिल हैं। Ranchi पहुंचने के बाद नीति आयोग की टीम के लिए रेडिसन ब्लू में ठहरने की व्यवस्था की गई है।
Ranchi में दो लोगों की जिंदा जलने पर cm Hemant ने जताया दुख। राजधानी Ranchi में दीपावली की रात बस में आग लगने से दो लोग जिंदा जल गए। वे रात में बस में दिया जलाकर सो गए थे। आग लगने पर वह बस से बाहर नहीं निकल पाए और दोनों की जलने से मौत हो गई। दोनों की मौत पर cm Hemant सोरेन ने दुख जाहिर किया है और शोकाकुल परिवार के प्रति संवेदना प्रकट की है। बता दें, दो लोगों की जलने से हुई मौत पर cm Hemant सोरेन ने ट्वीट कर दुख जाहिर किया। उन्होंने लिखा, Ranchi के खादगाड़ा बस स्टैंड में बस में आग लगने से ड्राइवर और खलासी की मृत्यु अत्यंत पीड़ादायक है। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिवारों को दुख की विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.